Good morning to every students. This maths video is for first class by BAGAVATI ma'am. Okay, आज मैं आपको एस टी ओ का मीन समझा रही हूँ, बता रही हूँ, एक्सप्लेन कर रही हूँ। ओ मीन वंस, यानी one two nine, one digit के नंबर जो आते हैं वो वंस कहलाते हैं। And T, T means tens, जिसके अंदर टेन टू नाइनटीन यानी यानी टू डिजिट के नंबर जो आते हैं वो सारे टेंस कहलाते हैं। And hundred, H mean hundred, hundred, इसमें हंड्रेड में hundred to nine hundred ninety nine के नंबर आते हैं, यानी three digit number. Okay, ten ones mean one, O mean ones, T mean tens and H mean hundred. हमें वंस के अंदर जीरो से लेके one two three four five six seven eight और नाइन, ये सारे डिजिट वंस के होते हैं, यानी वंस में आते हैं। एंड टेंस में, टेंस के अंदर टू डिजिट के जितने भी नंबर होते हैं वो सारे टेंस में आते हैं। एग्जाम्पल के लिए टेंस के अंदर जैसे thirty two, forty five, sixty eight, seventy one, ninety and ninety nine, ये सारे नंबर टेंस के अंदर आते हैं। और हंड्रेड्स, हंड्रेड्स के अंदर जितने भी टेंस के नंबर होते, सॉरी, थ्री, तीन, थ्री नंबर होते हैं, थ्री डिजिट के नंबर होते हैं, वो हंड्रेड के अंदर आते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए अपना लेते हैं one hundred forty five, three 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 यानी three hundred thirty three, forty, four hundred four, four hundred five, example etcetera. मतलब ये नाइन्टी नाइन के। सो टू डेज होमवर्क लिखोगे। सो टू डेज एच डब्ल्यू आपका है, आपको टेंस के फाइव नंबर, नंबर्स राइट करने हैं एंड हंड्रेड के हंड्रेड्स के फाइव नंबर नंबर्स राइट करने हैं। ये आपका होमवर्क है। आप समझ गए होंगे एस टी ओ का mean H mean hundred T means tens O mean ones. वापस मैं आपको रिपीट कर रही हूँ। वंस के अंदर ज़ीरो टू नाइन नंबर आते हैं, जो वन डिजिट के होते हैं। टेंस के अंदर टेन टू नाइन्टी नाइन यानी टू डिजिट में जो नंबर आते हैं, वो टू डिजिट के होते हैं। और हंड्रेड के अंदर हंड्रेड से लेके नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक के नंबर आते हैं, जो थ्री डिजिट के कहलाते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा, आज का होमवर्क आपका यही है। फाइव टेंस टेंस के फाइव नंबर्स राइट करें और हंड्रेड के फाइव नंबर्स राइट करें। Okay, good bye.